वो जमाना गया भाई कि चलो चलो लूटने चलो, हिंदुस्तान चलो, सोना लूटो, गोल्ड लूटो, हीरे जवाहरात लूटो, लोगों को गुलाम बनाओ, बंदियां बनाओ। हिंदुस्तान बदल गया है। हिंदुस्तान के लिए कोई आंख उठाएगा, हिंदुस्तान उसके घर में घुस के उसकी आंख निकाल देगा।
इंडिया और कनाडा के जो रिलेशंस हैं ये अब टूटने शुरू हो गए हैं। दोनों कंट्रीज ने एक दूसरे के जो डिप्लोमेट्स हैं, राजदूत हैं, इनको बाहर फेंकना भी शुरू कर दिया है। यहाँ पर आप देख पाओगे इस पे।
हिंदुस्तान और कनाडा का मसला खराब हो गया, pathanbhai वीडियो बनाए। कनाडा ने हिंदुस्तान का डिप्लोमेटिक्स को देश छोड़ने की जो है वो खबर दे दी है, तो pathanbhai वीडियो बनाए। हिंदुस्तान की सरकार को कनाडा के एक बेवकूफ प्रेसिडेंट जैसे सेम लाइक वो यूक्रेन का प्रेसिडेंट और ये कनाडा का, ये दोनों सेम है, बुद्धि कम है। वो साला यूक्रेन वाला अमेरिका की खातिर रशिया से भिड़ गया और भाई ये खालिस्तानियों की वजह से हिंदुस्तान से भिड़ गया। नहीं तो पूरा कनाडा ये नहीं चाहता, सिर्फ ये प्रेसिडेंट ऐसा है, इसका दिमाग जो है बच्चों वाला है। अच्छा आदमी है, हम नहीं बोलते कि बुरा आदमी है, लेकिन ऊपर का फ्लोर खाली है इसका। भाई जब ये अपने मुंह से कह रहा है कि हिंदुस्तान जो है उसने एक कैनेडियन शहरी के साथ मारा है उसको और वो कनाडा में है, जब वो कैनेडियन है तो वो हिंदुस्तान में क्या काम उसका? भाई मैं मैं साफ साफ पूछता हूं ये कनाडा के प्रेसिडेंट से, जब आप अपने मुंह से कह रहे हो कि भाई वो बंदा कैनेडियन था, वो क्या नाम है, कौन सा सिंह नाम था उसका, तो जब वो कैनेडियन था उसका काम क्या है हिंदुस्तान में? अगर ये सारे कैनेडियन हैं तो ये प्रोटेस्ट किस बात का करते हैं कनाडा में? ये कनाडा में हिंदुस्तान की एम्बेसी पे हमला क्यों करते हैं? ये हिंदुस्तान आने की कोशिश क्यों करते हैं? जब इसको वीजे नहीं मिले, इनके वीजे डिनाई हो रहे हैं, तो फिर ये आने की क्यों कोशिश कर रहे हैं? सुनो मेरी बात, pathanbhai वीडियो नहीं बनाएगा। हिंदुस्तान जो करना है वो करके रहेगा। हिंदुस्तान वो हिंदुस्तान नहीं कि दुनिया करे हिंदुस्तान चुप रहे, हिंदुस्तान चुप नहीं रहेगा भाई, हिंदुस्तान चुप नहीं रहेगा। नियम बदल बदल गए, सरकार बदल गई, दुनिया बदल गई, हिंदुस्तान बदल गया। अगर कोई देश जहां पर भी मारेगा, हिंदुस्तान वहां पे घुस के मारेगा। वो दिन गए भाई कि कोई भी आके हिंदुस्तान पे जो है वो अपनी बादशाहियां चलाओ, अपना जो है सब कुछ बदमाशियां करो। मैं प्लस सबको बोलता हूं, उसमें हम भी आते हैं। मैं पूरी दुनिया को मैसेज देना चाहता हूं, वो जमाना गया भाई कि चलो चलो लूटने चलो, हिंदुस्तान चलो, सोना लूटो, गोल्ड लूटो, हीरे जवाहरात लूटो, लोगों को गुलाम बनाओ, बंदियां बनाओ। हिंदुस्तान बदल गया है। हिंदुस्तान के लिए कोई आंख उठाएगा, हिंदुस्तान उसके घर में घुस के उसकी आंख निकाल देगा। pathanbhai क्या वीडियो बनाएगा, तुम लोग खुद समझो इस बात को। हिंदुस्तान को किसी कनाडा की जरूरत नहीं है मेरे भाई, अपने पैर पे खुद कुल्हाड़ी मार रहा है।
अपने पैर पे खुद कुल्हाड़ी मार रहा है, अपने अंगूठे की खुद मां बहने कर रहा है। हिंदुस्तान को क्या जरूरत है? एक कनाडा नहीं रहा तो नहीं रहा भाई, ज्यादा नुकसान कनाडा को होगा। आप जाके रिसर्च कीजिएगा कनाडा के नाम से, कैनेडियन सिटीजन्स जो है हर रोज वहां के गोरे लंबे पतले काले पीले वीडियोस बना के रो रहे हैं कि कनाडा के अंदर इतनी महंगाई है, इतनी हालत खराब हो चुकी है। पहले दो तीन साल चार साल पहले ऐसा होता था कि पंद्रह सौ कैनेडियन डॉलर में पूरे घर का खर्चा सब कुछ निकल जाता था। अब सिर्फ घर के जो रेंट है वो ढाई हजार डॉलर हो गए हैं, तीन हजार डॉलर हो गए। वहां के लोग रो रहे, कनाडा की क्या औकात है भाई, हम क्यों वीडियो बनाएं? हिंदुस्तान वो हिंदुस्तान नहीं है भाई, हिंदुस्तान वो हिंदुस्तान नहीं है। जो काम अमेरिका पिछले चालीस साल से कर रहा है वो अब हिंदुस्तान करेगा। जिसने जिधर प्लानिंग बनाई हिंदुस्तान वहीं जाके उसके प्लानिंग पे पानी डालेगा। हिंदुस्तान वेट नहीं करेगा कि हम रुको उसको हमारे देश आने दो। जिसने जहां आवाज उठाई उसका मुंह वहीं बंद कर दिया जाएगा, चाहे वो पाकिस्तान के इस्लामाबाद में हो, कनाडा के टोरंटो में हो, अमेरिका के न्यूयॉर्क में हो, किसी भी देश के किसी भी स्टेट में हो, वहीं से जाके उसको हलक से पकड़ेंगे, उसकी जुबान खींचेंगे कि जुबान को लगाम दो। तो इनको ये नहीं समझ आ रही कि भाई अगर कुछ होता है तो कहता है ये कैनेडियन सिटीजन है, पूरा पार्लियामेंट उठ के बोल रहा है, हिंदुस्तान से डिप्लोमेटिक्स जो है वो रिश्ते खत्म कर रहा है, ये खत्म कर दूंगा वो खत्म कर दूंगा। तेरी औकात क्या है, आता क्या है कनाडा से हिंदुस्तान? आधा कनाडा तो हिंदुस्तान से चल रहा है, तू हमें आके दिखाएगा, तू हमें हमें डराएगा भाई, तेरी क्या जरूरत है? हिंदुस्तान के एक स्टेट की पॉपुलेशन नहीं है तेरे पूरे देश के अंदर भाई, पूरे बाकी दुनिया से आए हुए फंड्स पे तेरा देश चल रहा है और तू वोट लेने के लिए लोगों से हिंदुस्तान को यूज कर रहा है। असल में क्या है कि हिंदुस्तान को वो एक सोने की चिड़िया माना जाता था, ये अभी से नहीं है, बहुत पुरानी कहावतें हैं, काफी हजारों साल पहले कहावतें हैं। तो हिंदुस्तान को सोने की चिड़िया मानते थे। हिंदुस्तान का नाम लेके लोग लाखों करोड़ों अरबों करबों रुपए कमा रहे हैं, पैसे तो कमा रहे हैं, कमाओ, सरकारें बना रहे हैं अपने नाम से हिंदुस्तान के। आप पाकिस्तान को देखिए, पिछले चालीस पचास साल से जितनी सरकारें बनी हिंदुस्तान के नाम पे बनी। आप बांग्लादेश में जाके देखिए यही सियासत चल रही है, आप चाइना में जाके देखिए यही पॉलिटिक्स चल रहा है। अब कनाडा तक हो गया है ये पॉलिटिक्स। अब कैनेडियन वोट मांगने के लिए, अपनी आवाम को हुतिया बनाने के लिए हिंदुस्तान का नाम ले रहे हैं। हिंदुस्तान को फर्क ही नहीं पड़ता। हिंदुस्तान क्या है, कनाडा ने कुछ बोल दिया, हाथी के गांड पे मक्की बैठ गई, नो प्रॉब्लम भाई, क्या हो जाएगा, उतर जाएगी मक्की थोड़ी देर बाद, मिलेगा कुछ नहीं भाई। बात यह है कि वीडियो बनाना हमारा काम नहीं है, हमारा काम है आपको रिमाइंड करवाना, याद दिलाना। हिंदुस्तान वो हिंदुस्तान नहीं है, पूरी दुनिया कान खोल के सुन ले।
सब समझ लें, जो जो जिस देश में है। हिंदुस्तान अब वेट नहीं करेगा, बहुत धोखे का, हिंदुस्तान पहले वार नहीं करेगा, हिंदुस्तान पहले हमला नहीं करेगा। पुराने जमाने के आके बैठ जाते थे, नहीं नहीं हम बड़े शरीफ लोग हैं, हम पहले हमला नहीं करते हैं, हम पहले वार नहीं, ये हमारे नियम में है। नियम छड़े मेरे उस पर, जिसने जहां आंख उठाई उसकी वैसी उसके घर में उसके आंख निकालेंगे। जिसने अपने घर में प्लानिंग बनाई हिंदुस्तान के लिए, उसके घर में जाके उसके प्लानिंग पे मूत देगा हिंदुस्तान। लव you दोस्तों, जय हिंद। ज्यादा बात करने की जरूरत नहीं है, ज्यादा बड़ा मसला नहीं है। कनाडा हिंदुस्तान के आगे ऐसा है, क्या बताऊं आपको, एक जाते जाते एक छोटा सा एग्जाम्पल, जिसे मेंढक जुबान से मक्खी पकड़ लेता है। <laughs> लेकिन कनाडा के प्रेसिडेंट को इतना कहना चाहता हूं, ये ज़ेलेंस्की चप्पल पता नहीं क्या क्या नाम है इसका, ये यूक्रेन का, ये तो बड़ा बेवकूफ था, लेकिन तुम बेवकूफ नहीं बनो बेटा। उसने अपने अंदर पूरा घुसा दिया अमेरिका के लिए, तुम मत घुसाओ अपने लिए खालिस्तानियों की वजह से। तो अगर खालिस्तानियों से प्यार है कनाडा को तो नो प्रॉब्लम। कनाडा में तो वैसे भी आधे से ज्यादा देश तो बर्फ बना हुआ है। कहते हैं कि कयामत तब आएगी जब कनाडा का बर्फ पिघल जाएगा, तो वो बर्फ को हटा के थोड़ा सा जगह बना के खालिस्तान बना लो। और ये लंबी लंबी दाढ़ियां जिसकी है, ये खालिस्तान वालिस्तान, ये चने चोले खाने वाले बेचने वाले, ये सबको ले जाओ भाई, ये गंद उठा लो। यहाँ यूरोप में भी काफी ज्यादा है, पीली पीली लुंगियां पहन के खालिस्तान से, ये सबको ट्रक भर भर के ना इनको ले जाओ वहां पे। वो जो बर्फ का एरिया है वैसा भी आपके काम का नहीं है, वहां पे एक खालिस्तान बना के दे दो इनको। हिंदुस्तान का नाम लिया तो हलक से जुबान निकाल देंगे, हाँ? नहीं तो फिर आपकी आंखें बाहर आए आ जाएगी और जुबान टेढ़ी हो जाएगी। <laughs> तो लव you दोस्तों, बाय बाय।